कि इतना पैसा मजदूर के पास तो होता ही नहीं है कि तो बुमारी इतनी हो जाती है को वो दुनिया सी चले जाते हैं जब मेरे वाले साथ थे वहां उस तरफ जमाना में पचास अरुपाय रेट होता था फिर असी हुआ फिर एकसव बीस हुआ तूसर वक्त भी कटोती होती थी तो फिर इन्होंने बारह सो किया जोदा सो किया तो उसमें से आठसो मिलता इन में से 2020-2223 जो वेजिज रेट था वो 1850 था लेकिन मोस्टली भटों के उपर वो एडवांसिस की वजा से आठसो साथ सो रुपया पर थाजन ब्रिक मेंकिंग पे करते थे इसपोज एक फैमिली है दो मीयं बीबी है वो रोजाना एकजार इंट बना रहे है छेजार इंट सेसे च्छे दिनों में बनाते हैं जगाफ़ दे देते हैं इन में 90% लोग ऐसे हैं जो जुओा क्येलते हैं इनके गार में याट्टा होना उनको बताते रहते हैं को यह रह आटा पहले लेकर और फिर एकाम करेंगे लेकिन ये उस अक्टिविटी में भी इन्वाल्व हैं ड्रग्स का यूज करते हैं ठीक है अपनी जरूरियात का ख्याल नहीं रखते हैं इसकी बीवी बमार है उसको छोड़ देंगे लेकन अपनी चरस और ये जो जुए शुवी वा अब को कर दो स्कुए हिए कि मैं ये जिए जो असर जारी जुए आप पॉर्धियू था जुए से अबाजे नहीं ये रूर्धियू शुए को अधियू तो जो सबसे प्यादे आये, वो मजदूरी आये, भटा मजदूरी आये. आस्पिटल आते थे, एक-एक रुपया ऐसे एकथा किया होता था, फिर अपना ब्लड दिया आनोंने, मजदूरोंने. तो उस वक्त हॉस्पिटल के बैड़ पर ये साथ हुआ कि नहीं, इनको कहलानी चाहिए. मेरी इंस्पिरेशन जो है, मेरी फादर से हुई, वो ट्रेड यूनिनिस्ट थे, और हमारी जहां पर हमारा घार था, हमारी घर के स्राउणिंग में भट्टी भट्टी थे, और हमारे वालिद के पास भट्टा मजदूर जो हैं, वो डिली आते थे, और आके अपनी कहानिया सुनाते थे अपने साथ होने वाले जो भी मुझा अलिम थे जो भी पर तशद्द होता था वो आकर बताते थे एक खातून थी और वो बज़रग वरत थी कप्रिस के फटे वे थे भूकी थी और उसने आकर का कि मैं तो उसको अपना बेटा बेटा करती दी मैं इसको पुत्तर कहते रही और वो मुझे मुझे थपड मालता रहा और वो मेरी बेटी लेगा मेरी बेटी कैसे मिलेगी मुझे रब एक ही उसके बगार सांस लोके ना उसके बहुत सारी जो है इस तरह के वावेला तो था ना वो मुझे बहुत मेरे लिए नकाबले बरदाश भी था और जो क जिसने मुझे मजबूर किया कि इन लोगों की हालत को देखना चाहिए, आखोंसे भी देखना चाहिए, उस खातून भी जो बार बार उसका बावेला था, उसकी चीखों पुकार जो थी, वो मेरे कानों मेना, आज भी उसी तरह गूंज रही है, और वहीं से मुझे नहीं पता कि मैं खुद किस वक्त भटा मजदूर बन गए, बीस-बइस भटे थे और उन सारी भटों पर जो हमने, वो छे हम क्लास वेलोस थी, तो हम हर भटे पर दो-दो जाती थी, तो हमें पता इस रहा कि उनने हमारी एक खातून थी, एक और रशीदा गुलाब, और प्यरी बीबी और हम पांचे स्टूडेंट्स, वो हमारे साथ होती थी, तो उनको भटे मालिक ने पर मारा कि तुम यहां क्यों आती हो, गालिया नी, जब मैंने देखा कि वो उसको तो पत्थर मार रहा है, रशीदा अउलाब को, और गालिया दे रहा है, गलीज गालिया दे रहा है, तो म मैं जल्दी से मैंने का किया, मैंने कोई और नी किया, मैं भटे को उपर चाड़ गए, ओपर चाड़के तो मैंने इंटे बसाना शुरू कर भी उपर से, अब यह थोड़ा मुश्किल था, कुछ उनको टाइम लगना था, कि वो उपर की तरफ आये और फिर हमें पकड़े, उससे पहले हम मैंने को ना इंते मारके थोड़ा दोड़ाया, और फिर मसदूर में भी थोड़ी हिम्मत अ यह नही बता था, बिल्कुल, कोई इतनी ना एघ थी ना इतनी, कोई थी तालीम थी, यह तो नहीं थी थी यह तोड़ा था, कि यृतों कैसे बनाते है, काट कैसे कर फोर्स्ट एंड चाइल मेरिज़ इन की जब हाला देखी तो पुझे यू लगा कि और तों को एक ही वक्त में दोरे तेरे और चारे के समका वते शड़त का शिकार है और एक तरफ उपने बचों को जनब दे रही है पाल रही है घर की देख भाट भी करनी है खाना भी देना है सादी जमेदारी उनकी है बचों की परवरिष्टे लेकर घर की देख बाल तक और फिर उसके साथ साथ वो अपने शोहर के साथ या अपने वालिद के साथ या वो अपने भाई के साथ वो उसी भट्टे पर जो है ना वो जबरी में शिकत करते ही भी नज़रा रही है कि कोई डॉक्टर ने कोई मतलब इस तरह का सिस्टम ने को फॉरी तोर पर किसी करीब भी डॉक्टर हॉस्पिटल कहीं पर ले जाया जाए तो वो मर्द जाते हैं या पर बच जाती है कोई औरतों के लिए लेट्री ने नही बट्टों पर पेने का उन्हे साफ पानी में तेरा हो उन्होंने दूर अपनी जुगियों से ऐसी जगा पर जाना है जहां पर रफाय हाज़त के लिए और फिर वहां पर उनके साथ बहुत कई दफ़ा बहुत सारे हाथसात हो जाते हैं पहले दिन से हमने देखा के हर भटे के उपर आलमोस्ट एक रेप जरूर होता था किसी ना किसी की हड़ीयां जरूर तोड़ी जाती थी अजरत ना होने के बराबर थी लोग ऐसे लोग जो जागीरदारों के वडेरों के जलम से सताय हुए होते थे वो वहां से निकलते थे तो भटा मालकान के जो कारिंदे थे वो उनको ट्रैप करके लेके आते थे तो वो इनके चंगल में आके फसते थे वो इन्हें बड़े सोहने खाब दिखाते थे जो भी मेल मजदूर हैं पैसे तो मर्द उनके लिए ते हैं अब यह रवाद नहीं है कि आज आज भी किसी मजदूर उरत को उसके काम की शनाखत नहीं है मजदूर से जब बड़ा लेना होता है तो वो उसकी औरत को जो है ना वो हमिलेट करते हैं यह उस सारे तशद्द का शिकार वो औरत को करते हैं उसकी बेटी को अभा कर दिया उनको रेप कर दिया यह एक तरह से वो उस मजदूर को बता रहे होते हैं कि अगर तु हमारे पास काम नए करेंगा, अगर तु इनकार करेंगा काम करने से तो उसका बत्रह भी काम करेंगे, अगर जुदिशील और्ट हुग चजह साथा मुर्टन सोब्सक्राइए-. जो थी भटा मजदूरों के लिए खेट मजदूरों के लिए जो हेबियस पेटिशन थी उनको अकसेप्ट नहीं करती थी और कॉंसिजर ये किया जाता था कि अगर एडवांसेज लिए और एग्रीमेंट किया है तो फिर वहां पे काम करना पड़ेगा लेकिन 88 में सुप्रीम क पाकिस्तान ने लेंडमार्क केस दर्शनमसी केस वरसे स्टेट में ये करार दिया है कि ये पेशगीज जो है और ये सिस्टम जो है ये अबॉलिश्ड है और इसको सिलेवरी कॉंसिडर किया जाता है और इसका खात्मा किया जाता है और गॉर्मेंट आफ पाकिस्तान को डिर वैसे वो उनके पास है नहीं दूसरी बात है कि अकसर आप ये जो सेक्टर्स की बात कर रहे हैं ब्रिक किल्न हो गया टैनरीज हो गया इधर अकसर ये होता है कि लेबर जो है वो सब कंट्राक्टेड होती है और जब सब कंट्राक्टेड लेबर होती है तो गर्वर्मेंट अकस आपके सब्सक्राइट के साथ और वो अकसर मिनमम वेज नहीं देंगे और अगर देंगे भी तो वो कार्टेंगे क्योंके कहेंगे कि आपने पेश की लीवी है अरांद 80,000 ब्रिक के उन बेकल वोकर्स करते हैं यद अरै अर्ड देंगे कि अगर्ण देंगे जेगे उन्हें देंगे लिए इन शेवरी आफश माफिया इन देंगे तो रास्ते में घर के घर से आफिस और अदालते थाना पुलिस तो पता नहीं जलता था वो जब जट्थे अब जाके पुछ देशन रिपोर्ट करती थी किस तरह है लोग हैं तो पता करेगी ये कौन लोग उस वक्ता चलता था कि पथा मलकान है वो उन्हों ने ये सारा बंदबस गिया था कि आपको आपको हरास गिया जाया आपको अपको ड्राय जाय और आप नामिक ले और जिस बं बनाने का मौका मिल जाए और उस सोने को फिर वो अपनी मर्जी से इस्तमाल करता है उसको हम देखते हैं कि पुलीस उनके सामने बेबस होती लेबर डिपार्टमेंट उनके सामने बेबस होते है अध्यक हमने ये देखा है कि जो उनकी एसूसियेशन है असूली तौर पे तो उ एलफेर के लिए काम करती, जिसकी बुन्याद पर वो इतना ज्यादा सर्माया और कदर शायर पैदा करतेर हैं, वो उनकी ज्यादा मदद करते हैं। इसवजासे उनको अपने बृरि इंसपेक्शन ãशाय प्रुल Dus。 17 years का बच्चा है और वो चार भाई बटे पे काम करते थे हफ़ते की वो 24 से 26,000 इंट बनाते थे जिसमें से 10-12,000 मालकान भटा मालकान जो हैं वो उसमें से कटौती डिडेक्शन कर लेते थे और 10-15,000 रुपया उनको देते थे ये 10-15,000 जो है ये पूर वेजिस रेट पे है एक्चुल अगर 24,000 इड का इंकम है वो मोर देन 60,000, 70,000 है लेकिन वो उसमें से भी कार्ट कटाके उनको पंदनादार देते थे और 6 साल बाद पता चला कि उन्होंने जो 5,000,000 रुपया पिछले प्रीवियस मास्टर को पे उफ करवाया था अब वो उनके उपर 9,000,000 बन चुका है तो ये नवीद जो है इनको भटा मालक का ही एक एजेंट जो है नौकरी का जहांसा दे कर इसलामाबाद में शादी हाल में ले गया और वहाँ पे उसने इसका एक कोठी में ले जाकर किड्री जो है वो निकलवा दिया अब ये 17 साल का बच्चा है माइनर है और उसका अभी तक रिकावर नहीं हो सका अब बच्चा है